हेलो फ्रेंड्स, तो आ गया मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। यार रैंक पुशिंग का एपिसोड नंबर सत्रह होने वाला है। तो आज की इस वीडियो में आपको सोलो का फुल मैच का गेम प्ले दिखाने वाला हूँ, जिसमें आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है और काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलेगा। तो फिर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली यार मैच जो है स्टार्ट हो चुका है, जैसा कि आप लोग देख ही सकते हो। अब एक चीज़ है जो एक बात है सबके मन में आता ही होगा, जो सोलो में रैंक पुश करते हैं, खासकर सोलो में बोल रहा हूँ, तो यहाँ पर उनके मन में एक ख्याल ज़रूर से आता होगा कि मैं भी क्लॉक टावर में कूदूँ क्या या फिर पीक में उतरूँ क्या, ऐसा करके मतलब काफ़ी लोगों के मन में ये ख्याल आता ही होगा। लेकिन हम रैंक पुश करते हैं इसलिए वहाँ पे जा नहीं पाते, क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा होता है। मतलब फिफ्टी फिफ्टी चांस रहता है, हम मर भी जाते हैं और मार भी देते हैं, ऐसा चांस रहता है। तो मैं तो रैंक पुश फिलहाल मैं खुद नहीं उतरता भाई। अगर मैं रैंक पुश कर रहा था करता ना तो क्लॉक टावर या फिर पीक में कभी भी मैं नहीं उतरता हूँ। अब इन दोनों जगह पे नहीं उतरने का मेरा सबसे बड़ा रीज़न मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे वेंडिंग मशीन नहीं है। जब तक वेंडिंग मशीन नहीं रहता है भाई, अच्छे से लूट होता ही नहीं है। जैसे कि चीप हो गया, चीप नहीं मिलता है, कहाँ से खरीदोगे, और चीप मिल जाता है तो गेम अच्छे से जाता है, ये भी है। तो ये सबसे बड़ा मेरा रीज़न है कि मैं इसीलिए क्लॉक टावर या फिर पीक में नहीं उतरता हूँ। दूसरी, भले ही मैं ब्लू जोन में कूद देता हूँ, मैं रैंक पुश करता हूँ, फिर भी आपने मेरे को ब्लू जोन में उतरते काफ़ी ज़्यादा बार देखा होगा। तो फिर इसलिए मैं इन दोनों जगह पे नहीं उतरता हूँ। लूट वगैरह भी अच्छे से नहीं मिलता। अभी जैसा कि देख लो, एक लेवल का वेस्ट ही मिला, ये बंदा मेरे को मारते मारते रह गया भाई, मतलब मरते मरते बचा हूँ मैं। मतलब बहुत ज़्यादा खतरा रहता है, रिस्क रहता है, ये समझ लो माइनस होने का। तो इसलिए कोई भी, मैं तो सजेस्ट करूँगा पीक या फिर क्लॉक टावर में उतरो ही मत, भले ही ब्लू जोन में कूद जाओ, क्योंकि ब्लू जोन के आसपास हमेशा वो वेंडिंग मशीन रहता ही रहता है और ब्लू जोन में अच्छा खासा लूट भी मिलता है। तो इसलिए मैं भले ही ब्लू जोन में उतर जाता हूँ, चाहे कितने भी बंदे आए, लेकिन क्लॉक टावर और पीक में कभी भी नहीं उतरता हूँ जब मैं सोलो में खेलता हूँ तो। लेकिन जब मैं स्क्वाड में खेलता हूँ तो हमेशा मैं पीक या तो फिर क्लॉक टावर दोनों में से किसी जगह पे और नहीं उतरता हूँ, वो भी अकेले उतरता हूँ सोलो वर्सेस स्क्वाड खेलने के लिए। हमेशा ऐसा ही करता हूँ जब मैं स्क्वाड में खेलता हूँ तो। लेकिन सोलो और स्क्वाड का गेम प्ले दो अलग अलग चीज़ है, मतलब ज़मीन आसमान का अंतर ऐसा समझ लो। स्क्वाड में एकदम बिंदास होके खुल के खेलोगे, मर भी जाओगे फिर भी कोई फिक्र नहीं है, क्योंकि दोबारा रिवाइव मिल जाता है। लेकिन सोलो में ऐसा नहीं होता, खुद मतलब जो हो आप खुद हो, ऐसा रहता है। तो अभी देखोगे तो मेरे पास वाल भी नहीं था, अगर आपने नोटिस किया होगा तो बस ड्रॉप में मेरे को तीन वाल मिला है। तो ये सबसे बड़ी दिक्कत है। अगर मैं अगर आप फेलको लगा कर खेल रहे हो, जैसे कि मैं भी फेलको लगा कर ही खेल रहा हूँ, तो मेरे पास वाल तो रहेगा ही नहीं। तो अगर वेंडिंग मशीन है आसपास तो फिर आप वाल खरीद सकते हो, वरना फिर गए यार, मतलब सामने से कोई बंदा मार दे, अगर आप उसको मार नहीं पाए तो वो ईजिली आपको मार देगा, क्योंकि आपके पास वाल ही नहीं रहेगा। जैसे कि अभी देखो सामने वाले बंदे पे मैं फायर करके इसको काफ़ी ईजिली मार दिया, क्योंकि इस वाले बंदे के पास वाल ही नहीं रहता है। अभी आगे चल के देखते हैं, इसके लूट बॉक्स में देखते हैं कि इसके पास वाल था या फिर नहीं। अगर इसके पास वाल रहता तो ये ज़रूर से वाल लगाया रहता भाई, कितने देर से मैं फायर कर रहा था, लेकिन ये बंदा वाल लगाया ही नहीं। जैसे ये सामने वाले बंदे को देख लो, इसको मैं थोड़ा सा डैमेज दिया, उसके बाद इस बंदे ने वाल लगा लिया, लेकिन ये वाला बंदा वाल लगाया ही नहीं क्योंकि इसके पास वाल ही नहीं था बेचारे के पास। अब ये वाला जो वीडियो है ना, मैं खासकर उन लोगों के लिए बनाया हूँ जो रैंक पुश करते हैं और पीक या फिर क्लॉक टावर में उतरने का मतलब सोचते हैं या फिर उतरना चाहते हैं। ये खासकर उन लोगों के लिए बनाया हूँ कि क्या क्या दिक्कतें आ सकता है। तो एक तो है लूट जो है हेलमेट वेस्ट आपको सही से मिलेगा नहीं, चलो ये हेलमेट वगैरह मिल भी गया। दूसरा चीज़ है पीक में सबने नोटिस किया होगा, अगर उतरे हो कभी तो वाल जल्दी से नहीं मिलता पीक में, और क्लॉक टावर में भी नहीं मिलता। मिल जाता है वो बात अलग है, लेकिन वो बर्बाद हो जाता है, मतलब यूज़ हो जाता है, ऐसा सीन रहता है। तो ये सब दिक्कत आता है पीक और क्लॉक टावर में उतरोगे तो। लेकिन अगर वेंडिंग मशीन है तो आपको अच्छे से लूट मिल जाएगा भाई। एक तो चीप खरीद सकते हो, अगर आपको तीन चिप वाला गन चलाने का आदत है तो फिर पीक और क्लॉक टावर में उतरने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, ऐसा समझ लो। और आज के टाइम पे देखोगे तो हर बंदा तीन चिप वाला गन ही चलाता है भाई, मतलब ये इतना ज़्यादा खतरनाक है, चाहे आप एम फोर वन चलाओ या फिर एम फोर्टी चलाओ, जो भी गन चला लो, तीन चिप वाला गन हमेशा एडवांटेज देता ही देता है आपको। अब यहाँ पर देखो मेरे को एक बंदा दिख जाता है भाई, ये जोन में जा रहा था भगते भगते, मैं गाड़ी में था। कभी भी जोन के बाहर में बंदा दिखते ही उतर के फाइट कभी भी मत लेना। जैसे कि कई बंदे भी क्या करते, गाड़ी से उतरते और उस वाले बंदे से फाइट लेना स्टार्ट कर देते, तो ये गलती कभी भी मत करना। अब देखो इस टाइम पे मैं गाड़ी से उतर गया उस वाले बंदे से फाइट लेने के लिए, तो ऐसा आप कर सकते हो क्योंकि वो आपसे पीछे में, मतलब आप आगे में हो, हालांकि मैं भी जोन में नहीं हूँ लेकिन मैं उससे आगे हूँ, तो उसका गेट कीप कर सकता हूँ। पीछे देखो भाई एक और बंदा गाड़ी लेकर जा रहा था, जबकि उसके पास मीसा ही नहीं था, और कौन सा गाड़ी चला रहा है देख सकते हो, जीप या फिर पता नहीं क्या गन बोलते हैं, जीप ही बोलता हूँ मैं तो उसको। तो वो बंदा वो गाड़ी चला रहा है जिसमें आप विदाउट मिसा किसी भी बंदे को इजीली मार सकते हो। अब इस वाले बंदे को देखो भाई कितना दिमाग लगा है इस बंदे ने, मैं इस पे डायरेक्ट रश कर दिया, नेड करूंगा सोच के। अब ये बंदा पीछे से निकल जाता है भाई, अचानक से मेरे को दिख जाता है। ये काफ़ी अच्छा खेला, मतलब दिमाग लगा कर खेल रहा था। ये दिमाग इसको पहले लगाया रहता तो शायद ये बंदा बच जाया रहता, फालतू में ही मेरे से फाइट करना स्टार्ट कर दिया। ये भी अगर ये पीछे से निकल जाता नीचे से तो शायद निकल भी सकता था, मैं इसके इंतज़ार में रुका ही रहता। अब इसको तो मैंने उड़ा दिया था, इसी के साथ मेरे टोटल अभी देखोगे तो सात किलो चुके हैं। और देखो यार मैं भी अभी गाड़ी चला रहा हूँ, वो भी विदाउट मिसा गाड़ी चला रहा हूँ, लेकिन मैं लैम्बोर्गिनी चला रहा हूँ, तो ऐसा आप कर सकते हो। और अभी एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मैं एक करेक्टर कॉम्बिनेशन वाला वीडियो बनाया था अभी अभी कुछ दिन पहले, तो उसमें एक तरह का ही करेक्टर कॉम्बिनेशन मतलब बताया था मैं, तो कई बंदे उसमें कमेंट किए थे भाई कि हम शॉर्ट रेंज में खेलते हैं या फिर लॉन्ग रेंज में खेलते हैं तो कौन सा करेक्टर यूज़ करें ऐसा करके। तो मैं सोच रहा हूँ मैं तीन करेक्टर कॉम्बिनेशन एक ही वीडियो में आपको बताऊँ, मतलब शॉर्ट रेंज का एक तो है, लॉन्ग रेंज का एक का है, थोड़ा मिक्सअप, मतलब शॉर्ट रेंज लॉन्ग रेंज दोनों अगर आप खेलते हो तो उससे रिलेटेड करेक्टर कॉम्बिनेशन। तो ऐसा टाइप का मैं वीडियो बनाने का सोच रहा हूँ, तो ज़रूर से आप मेरे को कमेंट करके एक बार ज़रूर से बताना यार कि मैं वो वाला वीडियो बनाऊँ या फिर नहीं बनाऊँ, एक बार मेरे को ज़रूर से कमेंट करके बताना। मतलब हर तरह जैसे जैसे आप खेल सकते हो, एक तो बंदा शॉर्ट रेंज से खेलता है, एक तो लॉन्ग रेंज से खेलता है, और एक है शॉर्ट रेंज लॉन्ग रेंज दोनों से खेलता है। जैसे कि मेरे को अक्सर आप शॉर्ट रेंज में भी खेलते देखे होंगे, ज़्यादातर तो मैं लॉन्ग रेंज से ही खेलता हूँ, लेकिन मैं शॉर्ट रेंज से भी गेम प्ले करता हूँ, मतलब शॉर्ट रेंज लॉन्ग रेंज दोनों से फाइट लेता हूँ और मेरे को थोड़ा बहुत आ भी जाता है, ऐसा समझ सकते हो। तो ऐसा ऐसा जो बंदे खेलते हैं उनके लिए करेक्टर कॉम्बिनेशन, तो ऐसा सोच रहा हूँ इस टाइप का मैं वीडियो बनाने का करेक्टर कॉम्बिनेशन के ऊपर। तो ज़रूर से आप मेरे को एक बार कमेंट करके बताना कि ऐसा वीडियो बनाऊँ या फिर नहीं बनाऊँ। तो अगर आप बनाने को बोलोगे तो फिर मैं ज़रूर से आपके लिए ये वाला वीडियो बनाऊंगा, नहीं तो फिर देखते हैं अभी कमेंट कितना आता है और कौन-कौन बोलते हैं। तो फिलहाल तो अभी मेरे को जोन में जाना है, मेरा नौ किल हो चुका है इस टाइम पे देखोगे तो, और मेरे को छोड़कर अभी भी चार बंदे बचे। और अभी देखोगे तो मेरा एक मिशन दिख रहा है जिसको मैं पोची नॉक में लिया था भाई, कहाँ से कहाँ गए, इस बंदे को किसी ने नहीं मारा है अभी तक, ये मेरे लिए ही बचा है शायद तक। तो एक बंदा मेरे को और दिखा जिसको मैंने काफ़ी इजीली उड़ा दिया था, वो जोन के अंदर में था, लेकिन मेरे पास तीन चिप वाला गन था, मेरे को एकदम ज़्यादा मतलब कॉन्फिडेंस था कि मैं उस वाले बंदे को मार ही दूंगा, इसलिए मैं उस पर फायर किया। अगर जब तक आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो तब तक आप किसी भी बंदे को फाइट मत दो, मतलब फायर मत ही करो, खासकर आप अगर आप जोन के बाहर में हो तो, और ऐसा करोगे तो फिर आप दिक्कत में आ जाओगे। जैसे कि अगर मैं उस बंदे को नहीं मार पाया रहता तो वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत खड़ी कर देता, क्योंकि वो जोन के अंदर में है और मैं जोन के बाहर में था, और जोन के बाहर भी मेरे को काफ़ी ज़्यादा जोन से डैमेज पड़ रहा था, तो ये सब बहुत ज़्यादा दिक्कत आ जाता। अब इसको मैं लूटने इसलिए आया था क्योंकि मेरे पास एक लेवल का ही वेस्ट था, लेकिन यहाँ पे आपके देखा तो इसके पास वेस्ट ही नहीं था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा वाल था भाई इसके पास। तो फिर वो सब मैं लूट लिया, लेकिन जब लूटने के बाद देखा तो मेरे को छोड़कर बस एक ही बंदा और बचा था यार। तो ये चीज़ देखकर मेरे को मतलब थोड़ा अच्छा नहीं लगा कि फालतू में मैं लूट करने के लिए बैठ गया था, जबकि एक लास्ट का बंदा ही बचा था। तो अभी चलो छोड़ो, अब इसको ही ढूंढ के मारते हैं। और ये वही बंदा बचा है जिसका मैं मिशन लिया हुआ था और जिसको मैं मार नहीं पाया था, वो भी पोची नॉक से लिया था भाई, कहाँ से कहाँ आ गया था, फिर भी वो मिशन मेरे को दिख ही रहा था। अभी देखोगे तो मेरे पास काफ़ी ज़्यादा वाल हो चुका था, जबकि मेरे पास उस टाइम पर पाँच या फिर छः वाल ही था, शायद तक चार पाँच वाल ही था आसपास। और अभी मतलब ट्वेंटी प्लस वाल हो गया है, मतलब उस वाले बंदे से मेरे को काफ़ी ज़्यादा वाल मिल चुका था और मेरे को नेट भी मिल चुका था यार, काफ़ी ज़्यादा नेट मिल चुका था। अब ये बंदा जस्ट अब मेरे सामने ही था, पत्थर के पीछे था इस टाइम पे, मेरे को उसका लोकेशन भी पता लग गया था, लेकिन मेरे पास स्कैनर था तो मैं ऐसे ही छोड़े जा रहा था स्कैनर। तो अब इस टाइम पे मेरे पास एट है यार, मतलब ग्रेनेड जो देखोगे ना तो एट ग्रेनेड है, मतलब आठ ग्रेनेड है। तो फिर मैं ग्रेनेड करना ही स्टार्ट कर दिया क्योंकि इतना ज़्यादा ग्रेनेड है कि क्या बताऊँ। अब सामने वाले बंदे के पास कुछ कम ग्रेनेड नहीं रहता यार, दो मार दिया उसने, ये तीसरा मार रहा है, देख सकते हो, ये दूसरा या फिर तीसरा है पता नहीं। अभी देखो उसके पास कितना ज़्यादा नेट रहता है भाई उस वाले बंदे के पास, मतलब उसने काफ़ी ज़्यादा किल करे इस मैच में मेरे जैसे ही, मतलब तब जाके उसके पास इतना ज़्यादा ग्रेनेड इकट्ठा हुआ है। तो वो बंदा भी मेरे पे ग्रेनेड किए जा रहा था और मैं भी उस पर नेड फेंके जा रहा था। तो इस टाइम पे देखोगे तो वो लगातार फेंके जा रहा था, एक दो ग्रेनेड एक साथ ही फेंक देता था। तो यहाँ पे मेरे पास बस एक लास्ट का नेड और बचा था जिसको मैं अच्छे से कुक करके मारा, तो वो बंदा इस वाले ग्रेनेड से फिनिश हो चुका था। और इसी के साथ इस वाले मैच में मेरे को बुइया भी मिल चुका था, शायद दस के ग्यारह किल हुआ था मेरा, लास्ट में आपको दिख ही जाएगा। तो अभी देखते हैं मेरे को कितना प्लस मिलता है और कितना मेरा किल है। तो यहाँ से चलते हैं, बैक करते हैं और प्लस कितना मिलता है वो देखते हैं। तो इसमें मेरे को छियालीस का प्लस मिला इस टाइम पे देखोगे तो। और इस वाले मैच में मेरे को टोटल ग्यारह किल के साथ बुइया मिल चुका था। तो फिर यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।
Fucking done with you, so far away, far away from what you want. I've been doing my.